तो दोस्तों चलिए बात करते हैं English women's T twenty cup का, जो THU versus NOD के बीच मुकाबला खेला जाएगा। इस सीरीज का एक ही दिन तीन मुकाबला खेला गया था। तीनों मैच का मैंने टीम दिया था और टीम देने में थोड़ा सा मैंने लेट भी किया था। दो मैच ऑलरेडी हम लोगों के लिए बेहतर गया था, एक मैच हम लोगों के लिए बुरा गया था। तो आशा करते हैं यह मुकाबला बेहतर जाए, लेकिन इस मुकाबले में मैं दो जीएल का टीम देने वाला हूँ, पैंतालीस रुपये वाले, पैंतीस रुपये वाले या पच्चीस रुपये वाले, उसी को आपको ज्वाइन करना है। यानी कि कम इन्वेस्ट पे अधिक प्रॉफिट करके, जैसे हम लोग कल जीएल विन किए तो उसी तरह से कम इन्वेस्ट पे अधिक प्रॉफिट करने के लिए हम लोग सोचेंगे। तो जो नए लोग हैं उनके लिए मैं बता दूं कि हमारा फाइनल टीम चाहिए तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना काफ़ी ज़रूरी है। तो दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन किस प्रकार करना है, जैसे कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते हैं तो ये जो है इस पर आपको क्लिक करना है, ये है डिस्क्रिप्शन। जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको दिखाई देगा। ये ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। जैसे ब्लू वाले पे क्लिक करोगे सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे और वहाँ पर आपको ज्वाइन का ऑप्शन होगा, ज्वाइन हो जाना है। वहाँ पर आपको फाइनल टीम मिलेगी जिस टीम से मैं खेलता हूँ। इनके अलावा बहुत सारे ऐसे टिप्स से रिलेटेड फ़ायदे मिलेगी जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगा। तो दोस्तों इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। इस तरह से आपको Domestic Playing11 दिखाई देगा, यहीं पर आपको आकर जुड़ना है। दूसरी बात है कि बहुत सारे फेक चैनल आपको नजर आएंगे जो हूबहू Domestic Playing11 नजर आएंगे, तो उस पर आपको बिल्कुल नहीं जुड़ना है। तो दोस्तों दोनों टीमों का जो लास्ट मैच का स्कोर कार्ड देखेंगे, इनके अलावा मैं जो फर्स्ट वीडियो बनाया था उसमें लास्ट सीजन का सारा स्कोर कार्ड होगा, वो आप देख सकते हो। तो ज़्यादा वीडियो को बड़ा करके फ़ायदा नहीं, जो इंपॉर्टेंट मुझे लगा ये स्कोर कार्ड ही तो मैंने इनके जरिए किया। लास्ट सीजन का बहुत सारे स्कोर कार्ड हमारे पास है, अगर यदि चाहिए तो आपको मैं इंस्टाग्राम पे भी शेयर कर दूंगा, अगर यदि आप जीएल पे फोकस करते हो तो। एलविन फील्ड यहाँ पर ओपन आई विकेट कीपिंग सेक्शन में छियानवे रन की पारी खेली, क्योंकि एक इंटरनेशनल प्लेयर इन्हें तो ड्रॉप कर ही नहीं सकते, कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन है। ये ग्लेन देखो ये प्रैक्टिस मैच इनसे पहले खेला था, वहाँ पर भी ये ओपन आती थी और साथ में कुछ ओवर की गेंदबाजी करती है ये ग्लेन। इनके अलावा एच अर्मिताज की बात किया, देखो ये लास्ट सीजन कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन थे, हर मैच में ये बेहतर रन बन, बनाती है, साथ में आपको पार्ट टाइम गेंदबाजी भी करके दे सकती है, तो काफ़ी बढ़िया है, लगातार ये बेहतर प्रदर्शन करती है। एल के स्पेरक की बात की, आपको पता है न्यूजीलैंड ओडीडी में किस प्रकार से ये प्लेयर है, स्पिन गेंदबाजी तो काफ़ी कमाल के करती है और साथ में चार नंबर पे बल्लेबाजी आ रही है, तो कैप्टन वाइस इनके ऊपर भी आप जा सकते हो, काफ़ी बढ़िया ये बल्लेबाजी कर लेती है। अब गेंदबाजी देखी जाए तो ईमा मार्लो ने यहाँ पर दो विकेटें लगे अच्छी इकोनॉमी के साथ। इनके अलावा एल के स्पेरक को एक ही विकेट मिला, थोड़ी इनको पिटाई पड़ी।
एल स्मिथ स्पिन गेंदबाजी करती है, दो विकेटें ले गए। बी लैंगस्टोन की बात किया, इन्होंने भी दो विकेटें लिए, काफ़ी बढ़िया। के लेविक की बात किया, देखो इनका लास्ट सीजन रिकॉर्ड काफ़ी ज़बरदस्त था, दो विकेटें, एक विकेटें, दो विकेटें, तीन विकेटें, इस तरह करके हर मैच में ये विकेटें ले रहे थे। लेकिन यहाँ पर इनसे एक ही ओवर गेंदबाजी कराया गया और वो भी महंगा साबित हुआ, तो थोड़ा सा मुझे आश्चर्य लगा क्योंकि गेंदबाज काफ़ी बढ़िया है, तो थोड़ा सा इस पर आपको फोकस करना चाहिए। अब दूसरे टीम का स्कोर कार्ड देखा जाए, ईमा लंब की बात की जाए, इनके टीम में कैप्टन वाइस के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन ईमा लंब ही है। गेंदबाजी करके देगी, लगातार बेहतर बल्ले से प्रदर्शन करती है, तो इस पर थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। जी वोइसी की बात किया, काफ़ी बढ़िया, ये भी कैप्टन वाइस के लिए ऑप्शन है। दोनों इनके ओपनर काफ़ी अच्छे नज़र में है और अच्छे लाइन में भी दिखाई देते, करियर रिकॉर्ड भी इनका काफ़ी बढ़िया है। डी कॉलिंस की बात की जाए, ज़्यादा खास रिकॉर्ड नहीं है, जीएल पर ट्राई करना। इनके अलावा थेरे खिल्ड की बात की जाए तो देखो ये काफ़ी बढ़िया इनका रिकॉर्ड है, लास्ट सीजन भी ठीक ठाक, यानी एवरेज देखो 25 से 30 रन हर मैच में लगाने की क्षमता रखती है। केट क्रोस एक गेंदबाज है, लेकिन बल्ले से लास्ट सीजन अच्छा योगदान दे रहा था और हो सकता है इस पाई से ऊपर भी ये बल्लेबाजी के लिए आ जाए। अब गेंदबाजी देखोगे, केट क्रोस एक विकेट ले गए, इंटरनेशनल प्लेयर है, काफ़ी बढ़िया। ईमा लंब ओपन आती है, साथ में दो ओवर की गेंदबाजी की एक विकेट ले गए और भी ये ओवर कर सकती थी। एलेक्स हार्टली को कोई विकेट नहीं मिला, लेकिन गजब का स्पिनर है, ये भी एक इंटरनेशनल प्लेयर है, तो इस पर थोड़ा सा ध्यान देना है। एच जोन्स की बात किया, लास्ट सीजन काफ़ी बढ़िया था, एक एक विकेट हर मैच में ले रही थी, लेकिन इकोनॉमी इनका काफ़ी बढ़िया था। एल जैक्सन को जीएल पे ट्राई करो, ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो दोस्तों आप चलिए हम लोग कॉम्बिनेशन देखते हैं किस प्रकार से कॉम्बिनेशन बन रहा है, क्योंकि इस मैच में मैं दो जीएल का टीम देने वाला हूँ। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन तो हम लोग देखेंगे, इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावे कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर देखते हैं एक टीम जो मैं ऑलरेडी बना के रखा हूँ, सॉरी मैं बनाया नहीं हूँ, यहाँ पर बनाता हूँ। देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में एल विनफील्ड तो सुपर है ही, इनके अलावा थेरी खेल्ड की बात किया तो इनके ऊपर भी आपको भरोसा जताना चाहिए। बी हेरात खेलेंगे तो इनका भी रिकॉर्ड काफ़ी लास्ट सीजन बढ़िया रहा था, तो जीएल के लिए काफ़ी बढ़िया साबित होंगे बी हेरात की बात की जाए तो। तो दोस्तों बल्लेबाजी सेक्शन में देखा जाए तो तीन बल्लेबाज पिक करना है तो कोई बढ़िया ऑप्शन नहीं है, तो डी कोलिंस को ही यहाँ पर पिक करते हैं, लेकिन एस काइलिस अगर यदि खेलते हैं तो सीधे तौर पे हम इनको पिक कर लेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए नहीं खेले हैं तो इन्हीं को पिक करते हैं। और ज़्यादा खास ऑप्शन है भी नहीं यार, तीन प्लेयर तो आपको पिक करना ही होगा, तो इस वजह से इन्हें मैं पिक कर रहा हूँ। इनके अलावा इन स्काइवर अगर यदि खेलती है तो कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन है, इन्हें पिक भी करना चाहिए, लेकिन खेलने के चांस काफ़ी कम है। ईमा लम को यहाँ पर पिक किया, केट क्रोस को यहाँ पर पिक किया, के ब्रंड भी काफ़ी बढ़िया है। जे गन अगर यदि खेलती है, लास्ट मैच में ये इंजर्ड थी, हो सकता है ये फिट हो गई होगी, तो अभी मैंने स्क्वाड भी नहीं देखा, तो वो लाइनअप के बाद हम लोग पता कर लेंगे। इनके अलावा यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर एल के स्परक, इनके अलावा बिलंग स्टोन को यहाँ पर एल स्मिथ को यहाँ पर पिक करूँगा।
अब यहाँ पर देखो एक चीज़, एलेक्स हार्टले को यहाँ पर पिक कर सकते हो या फिर के लेविक से अगर चार ओवर की फुल गेंदबाजी कराई जाएगी तो काफ़ी बढ़िया ये ऑप्शन हो जाएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ थोड़ा सा मैं रिस्क भी लूँगा, तो रिस्क के जरिए आपको अगर ये जाना है तो थोड़ा सा आपको फॉलो कर लेना है। इनके अलावा मैं यहाँ पर एक ग्लेन को यहाँ पर पिक करूँगा। अब देखो हमारा कैप्टन वाइस की बात की जाए तो कैप्टन वाइस यहाँ पर सबसे सेफ और सटीक मुझे ई लंब ही नज़र आती है कैप्टन के लिए, और वाइस मैं यहाँ पर एल के स्परक के ऊपर मैं जा रहा हूँ। तो फिलहाल के लिए हमारा ये team है, ये team सेव कर लो। इनके अलावा जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक के जरिए आपको वहाँ पर जुड़े रहना है, बहुत सारे आपको फ़ायदा मिलेंगे।